Welcome back दोस्तों, Health Wealth Nutrition में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप टाइटल में देख पा रहे हैं, आज अपन बात करेंगे वजन कम करने पे। जी हाँ दोस्तों, आज वजन एक बहुत बड़ी समस्या बनते जा रहा है। आज की भागदौड़ भरी जीवन शैली में लोगों को पता ही नहीं चल पा रहा कब वो ओबेसिटी और मोटापे के शिकार हो जाते हैं, जिनसे उनको नॉर्मल लाइफ में बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, आज इस वीडियो में अपन बात करेंगे कि कैसे अपन अपने वेट को बहुत आसानी से और बहुत जल्दी कम कर सकते हैं। जनरली ये देखा गया है कि महिलाओं में वेट की समस्या बहुत ज़्यादा आती है, महिलाएं बहुत फैटी होती जा रही है। बहुत सारे रिसर्च में ये पाया गया है कि आफ्टर प्रेगनेंसी ज़्यादातर महिलाएं मोटापे की शिकार हो जाती है। दोस्तों, आप हमारे साथ बने रहिएगा। इस वीडियो में अपन बात करेंगे 10 ऐसे इम्पोर्टेंट टॉपिक्स पे जो आपका मोटापा बहुत आसानी से और बहुत जल्दी कम करेंगे। आप देख पाएंगे कि 2-3 वीक में ही आपका मोटापा कम होने लगा है और आप अपने आप को बहुत अच्छा फील कर पा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आप बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो में। टॉप 10 टिप्स में से मैं पहला टिप्स आपको बताने जा रहा हूँ, वो है do not skip breakfast in morning. जी हाँ दोस्तों, breakfast का अपने जीवन में बहुत महत्व रहता है। कुछ लोग ये करते हैं कि वो मील को स्किप कर देते हैं, breakfast को स्किप कर देते हैं। दोस्तों, ये आपका वजन कम नहीं करेगा, बल्कि आपके शरीर में और बहुत सारी प्रॉब्लम लेकर आ जाएगा। इसलिए ध्यान रहना चाहिए, कभी भी breakfast को स्किप नहीं करना है। दूसरा टिप्स है eat small but regular meal almost 6। जी हाँ दोस्तों, आज की इस लाइफस्टाइल में ये ज़रूरी है कि अपने को 6 टाइम मील लेना ही लेना चाहिए, चाहे वो कम मात्रा में हो। आपको दिन में 6 बार कुछ ना कुछ खाना ही चाहिए। ये आपकी डाइट को मेंटेन रखेगा और आपको मोटा होने से बचाएगा। थर्ड टिप्स है drink more water almost 3 to 4 litre. जी हाँ दोस्तों, आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करना चाहिए। और हाँ, मैं कहूँगा कि आपको कम से कम 3 से 4 लीटर पानी तो आप पिए ही पिए। पानी ज़्यादा पिएंगे तो आपको ओबेसिटी की प्रॉब्लम नहीं होगी और आप मोटापे से जल्द छुटकारा पा सकते हैं। Make a sleeping schedule. Yes, ये एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। आपको अपना सोने का एक शेड्यूल ज़रूर बनाना चाहिए। सोने का शेड्यूल आप बनाएंगे तो भी आप मोटापे से निजात पा सकते हैं। Eat plenty of fruits and vegetables. Fruit and vegetable आपके स्वास्थ्य पे बहुत अच्छा असर रखते हैं। यदि आप अपने फूड के साथ सैलेड या फ्रूट सैलेड रखते हैं तो ये आपके स्वास्थ्य में अच्छा असरकारक रहता है और आपका वेट कम करने में आसानी हो जाती है।
Eat high fibre foods. हाँ दोस्तों, आपको अपने फूड में high fibre फूड का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि high fibre foods आप इस्तेमाल करेंगे तो जो भी खाना आप खाएंगे वो अच्छे से आपके शरीर में पचेगा और उससे आपको ओबेसिटी की प्रॉब्लम नहीं होगी। Do not stock junk food. दोस्तों, आपको junk food से हमेशा बचना चाहिए। जहाँ तक हो सके आप junk food को अवॉइड ही करें। जितना junk food आप ज़्यादा खाएंगे उतने ओबेसिटी की ज़्यादा प्रॉब्लम होगी और आपका मोटापा धीरे-धीरे बढ़ता जाएगा। Maintain stress level. जी हाँ दोस्तों, यह भी एक बहुत बड़ा टॉपिक है। आप यदि रेगुलर अपने स्वास्थ्य को सही से मेंटेन करना चाहते हैं, आप मोटापे से बचना चाहते हैं, तो आपको अपने Stress Level को मेंटेन रखना पड़ेगा। Stress Level हमेशा आपके कंट्रोल में रहेगा तो आप मोटापे से बचे रह सकते हैं, अदरवाइज आप धीरे-धीरे दिन प्रतिदिन और मोटे होते जाएंगे। Practice yoga on regular basis. जी हाँ दोस्तों, यदि आप योगा प्रैक्टिस Regular Basis पे करेंगे तो भी आप मोटापे से बचे रह सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो Regular Basis पे योगा करके मोटापे से बचे हुए हैं। Processed food limitation. जी हाँ दोस्तों, हमेशा आपको प्रोसेस फूड से भी बचना चाहिए, क्योंकि प्रोसेस फूड लाइक दैट एक junk food ही होता है, वह भी आपके शरीर में ओबेसिटी की प्रॉब्लम क्रिएट करता है, अपच की प्रॉब्लम क्रिएट करता है और धीरे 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 आप मोटे होने लगते हैं। इसलिए आप प्रोसेस फूड से भी बचेंगे तो आपके मोटापा कम करने में आसानी होगी। दोस्तों, कैसे लगे आज के हमारे मोटापा कम करने के टिप्स, आप हमें ज़रूर बताइएगा। और हाँ, यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप इसमें कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और इसको अपने मिलने वाले लोगों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.